हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of math. आप सभी का स्वागत है और शानदार सेशन की शुरुआत कर रहा हूं। जो Number system का एक क्वेश्चन बनता है रिमाइंडर पर बेस्ड, उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है? वो है आपका Wilson and Fermat theorem पर बेस्ड क्वेश्चन। तो आज मैं वही आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाने वाला हूं पूरा विद एक्सप्लेनेशन कि ऐसा क्यों होता है और क्या कारण है इसके पीछे, और ये जो हाथ में क्वेश्चन रखा हुआ है इसका भी जवाब दे देंगे। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, Unacademy पर अगर आप मेरे साथ कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो Sahil ten as a referral code लगाकर Unacademy पर कहीं भी कोर्स लेंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा किसी भी कैटेगरी में। आइए शुरुआत करेंगे। उससे पहले बता दूं, ये टेलीग्राम चैनल है जिसे आप ज्वाइन कर कर इस क्लास की पीडीएफ और आने वाले, हाँ, आने वाले इवेंट की, आने वाले जो इवेंट हैं उसकी पूरी की पूरी आपके सामने क्या मैं करने वाला हूं, आ, आपको अपने टेलीग्राम पर बता देने वाला होता हूं। कल मैं आपको क्या कराऊंगा, कल जो टॉपिक रहेगा वो मैंने पहले ही बना दिया है। कल अलजेब्रा के टॉप टेन क्वेश्चन होंगे, जिसमें वो दस क्वेश्चन कर लेना, अलजेब्रा का काम खत्म हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। आप आइएगा, आपको आनंद आएगा। चलिएगा अब स्टार्ट करते हैं, Fermet और Wilson theorem के बारे में समझते हैं। अक्सर आपसे मैं कहता हूं कि कभी आपने मान लीजिए छह से ग्यारह को डिवाइड किया है तो आपके रिमाइंडर क्या-क्या होते हैं। तो कभी भी जब डिवाइड आप करते हो ना, तो रिमाइंडर जो होता है ना, दो तरह का रिमाइंडर होता है। जैसे कि डिनोमिनेटर से छोटा है तो ये जो छोटा है ना वो प्लस रिमाइंडर में आ गया, और छह में से ग्यारह घट, ग्यारह में से छह घटा दोगे ना तो पांच जो है वो माइनस रिमाइंडर होगा। तो कोई भी जब संख्या हम सॉल्व करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो रिमाइंडर दो तरह के रिमाइंडर होते हैं, एक पॉजिटिव रिमाइंडर पॉजिटिव और एक नेगेटिव रिमाइंडर। क्या होगा, इस जिससे भाग दे रहे हो उसमें से पॉजिटिव रिमाइंडर को घटा दो बस। जैसे कि मैंने आपको बोला कि तीन बटे आठ, तो आप मुझे बताएंगे कि सर एक रिमाइंडर जो हो गया वो आपका पॉजिटिव रिमाइंडर हो गया प्लस का तीन, और एक नेगेटिव रिमाइंडर हो जाएगा जो कि माइनस का पांच होगा। तो किसी भी संख्या के दो रिमाइंडर होना निश्चित बात है, तभी बात बनती है, वरना बात ही नहीं बनती है। हाँ, और अक्सर हमारी जो रिमाइंडर में तलाश रहती है कि हम प्लस एक माइनस एक ढूंढते हैं, यही तलाश रहती है। जैसे कि मैं अगला एक एग्जांपल देता हूं, मैंने आपको लिख दिया सात बटे ग्यारह, तो आप मुझे बताइए रिमाइंडर क्या होगा। मैंने आपके सामने लिख दिया सिक्सटी सेवन अपॉन ग्यारह, तो रिमाइंडर क्या होगा। मैंने आपके सामने लिख दिया एटी नाइन अपॉन अठारह, तो रिमाइंडर क्या होगा। तो अभी कॉन्सेप्ट आपके सामने है, रिमाइंडर हमें तलाशना होता है, और हर आपको हर जो डिवाइड है ना उसके दो रिमाइंडर मिलेंगे हमेशा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। पॉजिटिव वाला कौन सा, जो कि जो कम बार भाजक होता है, जैसे कि सॉरी क्वोशेंट जो होता है कम बार जाता है, उससे जो आता है वो पॉजिटिव होता है और आगे जाके पीछे आना नेगेटिव होता है। जैसे कि यहाँ पर मैं बात करता हूँ तो आप ये कहते हो सर सात तो पॉजिटिव आ रहा है और ग्यारह एकम ग्यारह, पीछे आऊँगा माइनस का पांच, सॉरी माइनस का चार, सिंपल। अगर मैं यहाँ दे रहा हूँ तो देखो ग्यारह की जो टेबल बोलूँगा सिक्सटी सिक्स, तो plus one is the positive remainder and negative remainder minus का दस। अगर मैं अठारह का भाग देता हूँ, अठारह पंजे नब्बे, यानी कि नेगेटिव रिमाइंडर माइनस का वन, क्योंकि नब्बे चले गए आप, पाँच बार जा रहा था, आपको पॉजिटिव रिमाइंडर निकालना है तो प्लस का सेवनटीन। तो इस तरह से आपके रिमाइंडर चलते हैं। अंडरस्टैंड माय डियर? क्या आप पहले रिमाइंडर को समझ गए? क्योंकि उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं सारी चीजें, आप जानते हैं। चलिए, Fermet और Wilson का क्या रोल है सर, बस वही बताने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले आपको ये सब आना चाहिए। चलिए सर, अक्सर आपने क्वेश्चंस देखे होंगे जो बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि कभी लिख दिया दो की पावर छह सौ अड़तीस बटे पांच लिख दिया। मैं आपसे पूछ लूँ भाई रिमाइंडर बता दो, तो ना तो आप दो की पावर को सॉल्व करने बैठ रहे हो छह सौ अड़तीस बार, ना बैठ रहे हो ना भाई, सिंपल सी बात है, आप बैठ ही नहीं सकते हो, पॉसिबल ही नहीं है सर। तो बात यहीं आती है, बस इसी चीज का बात यहीं आ जाती है कि सर ऐसे प्रश्नों को कैसे हल किया जाए। तो सिंपल सी बात है, हम नॉर्मल तरीके से करते हैं। अगर हम नॉर्मल तरीके से जा रहे होते तो हमारी कोशिश ये रहती कि हम plus one minus one remainder बनाएँ। जैसे कि दो, दो की पावर दो की टर्म में मैं इसको लिख सकता हूँ, तो दो तिया छह, दो एकम दो, दो नाम अठारह। और अगर मैं पाँच का डिवाइड कर देता हूँ तो अब अल्टीमेटली ये क्या बन गया, चार की पावर तीन सौ उन्नीस बटे पांच। अब जो केस चल रहा है वो यूँ चल रहा है कि ये जो चार है ये दो तरह के रिमाइंडर रखता है, एक नेगेटिव रिमाइंडर और एक पॉजिटिव रिमाइंडर। तो नेगेटिव रिमाइंडर अगर माइनस का एक है तो पॉजिटिव रिमाइंडर प्लस का चार होगा। पावर इसकी भी तीन सौ उन्नीस, अब इसकी भी तीन सौ उन्नीस। तो आप मुझे खुद बता दो ना यार, हम किसकी तरफ जाते हैं, किसकी तरफ जाएँगे? तो सर हम माइनस वन प्लस वन की तरफ जाएँगे, क्योंकि फिर इसको आगे और सॉल्व करते रहो, फिर माइनस वन, फिर माइनस वन, ये कहानी ऐसी थोड़ी चलती रहेगी। तो पॉजिटिव से कभी भी कहानी का अंत, अंत नहीं होता। आप छोटे रिमाइंडर से कहानी का अंत कर सकते हैं, और अंत करने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है सर, प्लस वन और माइनस वन रिमाइंडर बना दो आप तो यार, बस। तो यहाँ देखो, यहाँ आ रहा है ना माइनस वन, इसकी घात क्या है, इसकी घात आपकी विषम है। अगर पावर आपकी ऑड होती है तो माइनस वन का माइनस वन रहेगा बटे पाँच, तो आपका आंसर आएगा प्लस का चार। तो जिसका भी आंसर प्लस का चार आ रहा है वो सही है। तो कोशिश पे आप काम करिए, आपकी कोशिश रहेगी, you have to convert plus one in और माइनस वन।
आपको बनाना पड़ेगा। नहीं बनता तो सर तो आप लगातार डिवाइड करते रहिए, बिकॉज जो डिवाइड जिससे कर रहे हो ये तो रावण है, ये कभी खत्म नहीं होगा। एक सर कटेगा दूसरा हाजिर, एक सर कटेगा दूसरा हाजिर। क्लियर है ये बात? चलिए सर ये बात आपकी क्लियर होनी चाहिए। आगे चलते हैं, एक अगला कॉन्सेप्ट और बताता हूं, फिर फॉर्मेट पर आता हूं। एक कॉन्सेप्ट ये होता है, जैसे कि मान लो छह की पावर, छह की पावर आ, या फिर मैं कह सकता हूं आपसे तेरह है, तेरह की पावर वन सिक्स नाइन अपॉन मैंने लिख दिया चौदह, तो रिमाइंडर क्या होगा? ठीक है, एक कंसेप्ट ये लिख दिया मैंने कि पचपन इंटू तिहत्तर इंटू सौ बटे सौ ना पैंसठ लिख दो, पैंसठ सड़सठ लिख दो बटे, और यहां लिख दो आप सोलह बटे सौ। तो आप इसका रिमाइंडर क्या होगा? सर ये सब क्या हो रहा है, Fermet और wilson पे आइए ना, बिल्कुल आते हैं, बस कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूं एक बार आपसे। सर वीडियो मेंस की क्लास, अरे यार घर वाले आ गए थे, फैमिली आ गई थी गांव से, तो थोड़ा टाइम देना था ना उनको, इसी वजह से, ठीक है। हाँ तो उसका टेंशन मतलब वो कंटिन्यू होगी, है ना। अब थोड़ा आते हैं तो यार उनको देना भी पड़ता है समय, आप समझो, फिर परिवार वाले समझते कि शादी के बाद बदल गया बंदा, ठीक है। चलिए तो सर यहां क्या कहना चाहते हो आप? मैंने कहा ये कहना चाहता हूं, देखो सर यहां तो माइनस एक आएगा, उसकी पावर अगर ऑड है तो ऑड है, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि देखो सर एक तो नेगेटिव रिमाइंडर बन गया, अब नेगेटिव रिमाइंडर बन गया, एक पॉजिटिव रिमाइंडर बन जाएगा प्लस का तेरह, ठीक है। चलिए अब यहां क्या कहना चाह रहा हूं, यहां जो कॉन्सेप्ट है ये है कि अगर आप किसी से काटा पीटी करते हो, आप काटा पीटी करिए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है, लेकिन जैसे 25 का भाग दोगे आप, 25 दूनी 50 तो प्लस का 5, 25 तिया 75 तो माइनस का 2, 25 पच्चीस तिया 75 तो माइनस का 8, हाँ बस। तो सर ये तो ऐसे आ रहा है, आठ दूनी सोलह पंजे अस्सी, आठ तीन सौ बीस बटे पच्चीस, आने दो आने दो आने दो। अब यहां से फिर आप रिमाइंडर निकालो, बोले सर पच्चीस एकम पच्चीस और बचा कितने सत्तर, पच्चीस दूनी पचास, ये आ रहा है बीस, फिर बटे पच्चीस, ठीक है। आपका रिमाइंडर क्या आ जाएगा? बोलते जाओ आप तो। तो जो मैंने यहां काटा पीटी करी है, आप इसको आगे भी काट सकते हो, कोई इशू नहीं है। आप यहां आपने यहां पे डिवाइड किया तीन सौ बढ़ जा रहा है बीस, तो यहां आप कहोगे सर ये तो प्लस का बीस आ रहा है, लेकिन ये आंसर नहीं है, आंसर आपका होगा अस्सी।
आपका जो आंसर होगा वो 80 होगा। आई बात समझ में? तो ये आपका रिमाइंडर बन जाता है इस तरह से। तो 20 तो आप निकाल के बैठ गए, लेकिन 20 आंसर नहीं होगा। अरे क्यों सर? क्योंकि आपने जो यहाँ चार से काटा था ना, उसको गुणा भी करना है। आई बात समझ में? ये बात आप क्लियर रखना बस। अब चलिए आते हैं, और भाई लाइक वाइक करते जाइए, बढ़िया तरीके से शेयर करते जाइए। अब आते हैं Fermet पर। ये Fermet भाई साहब ने कहा कि दोस्त अगर आप परेशान हो, Fermet भाई साहब ने क्या कहा, अगर आप परेशान हो तो आपकी परेशानी का हल मैं देता हूं। उन्होंने ये कहा कि अगर कोई नंबर n है, उसकी पावर अगर p minus one है और अगर आप उसको p से भाग कर रहे हैं, सुन रहे हो भाई साहब, उसने बोला कि अगर कोई नंबर आपका n है और p आपकी क्या है, एक एक चीज लिख लेना, फिर मत कहना कि सर समझ में नहीं आता, पेपर में कैसे आ गया था ये वो। P आपकी अभाज्य संख्या है, P आपकी क्या है, एक अभाज्य संख्या है, एक प्राइम नंबर है। और एक बात का याद रखें, ये एक प्राइम नंबर है तो आपने प्राइम नंबर लिख दिया, ये p minus one है यानी कि एक घात कम, तो यहां क्या आएगा, अभाज्य संख्या से एक घात कम। ये बात देख लो, एक एक चीज लिख रहा हूं, ठीक है सर लिख लिया, ठीक है। ये n क्या है, n कोई भी नंबर हो, कोई भी संख्या हो, n कोई भी संख्या हो, लेकिन एक बात समझ लो, n कोई भी संख्या हो लेकिन एक बात समझ लो कि n और जो p है उसका जो HCF होगा वो हमेशा एक होना चाहिए। ये बात जरूर लिख लेना क्योंकि ये बच्चे को नहीं पता रहती है। हाँ, ज्योति कह रही है सर हमको समझ में नहीं आ रहा है। ज्योति, पहली कंडीशन आप टाइम पे आइए, दूसरी कंडीशन आप Number system का पहले बेसिक पढ़िए, तीसरी कंडीशन Fermet थ्योरम आपको आ जाएगा क्योंकि अब ये शुरू हुआ है। जो इस कॉन्सेप्ट के ऊपर क्लास है, अगर पेपर में ऐसे प्रश्न आते हैं कैसे बनाते हैं वो मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है, आएगा। आप फोकस आप सामने रखिए, आप कमेंट पर ध्यान देती रहती हो, कमेंट ही करती रहोगी, आप कॉपी पेस्ट ही करती रहोगी तो कहां से आएगा भाई। अपना कंसंट्रेशन बनाओ, है ना। चलिए, तो इसलिए आप दिमाग यहां लगाओ। अभी तो मैंने एक चीज लिखी है आपके सामने, आपने ये समझ ली। अब एक एग्जाम्पल यहीं की यहीं पटक रहा हूं, आप देखना, जवाब देना। और ज्योति क्या कोई भी दे देगा, छह की पावर छह बटे सात, क्या रिमाइंडर आएगा? तो हमेशा याद रखना एक होगा। तो इसका रिमाइंडर क्या होता है, ऑलवेज वन।
हाँ ये बहुत काम की चीज है, अभी तो नहीं लग रही होगी, लगती भी नहीं है, क्या होता है कई बार ऐसे ही है, ऐसा लगता है, ठीक है, लेकिन देखिएगा, देखो बार बार कमेंट करती रहेगी, मानेगी थोड़ी अब ये, अब ये बार बार करती, करती रहेगी, समझ में नहीं आ रहा, और ये अपना ट्रेडमार्क बना लेगी फिर कि ये समझ में नहीं आ रहा, ज्योति कुमारी समझ में नहीं आ रहा। चलिए आइए, ये चीज क्लियर हो गई। अब इसका एग्जाम्पल मैं एक और आपके सामने रखता हूं, आप खुद समझने की कोशिश करना। एक एग्जाम्पल मैंने आपके सामने दिया है, प्लीज। मैंने यहां लिखा 73, 73, इसके ऊपर लिख दिया मैंने 169 की घात 288, रिमाइंडर क्या होगा? अचानक से आप इस क्वेश्चन को देखो तो काका ही ना कर पाए, नहीं कर पाए, क्यों? काका को पता ही नहीं है, काका को लग रहा है ये बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, 73 का पढ़ा तो अपन को सीखा ही नहीं, कभी आता ही नहीं। जबकि मैं ये कहता हूं कि ये एक प्राइम नंबर है, हाँ है, यह कोई भी संख्या है, लेकिन इनका एचसीएफ एक है, जी है। 288 क्या है सर, क्या 72 के गुणज में है? तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं 169 की घात 4 की घात 72 बटे 73। तो क्या वो कंसेप्ट बन गया कि ये तो आपका n हो गया, ये आपका p minus one हो गया, ये आपका p हो गया, आंसर एक आ गया। मजा आ रहा है नहीं आ रहा? कुछ भी हो सकता है। अब ये तो चलो तरीके आपके होंगे, लेकिन कैसे बनाना है, p minus one को कैसे ट्रांसफॉर्म करना है, ये आपका काम है, किसी और का काम नहीं है। और जो बच्चा डिनोमिनेटर में पावर में 4 का डिवाइड करने वाली बात कर रहा है, भाई साहब गलत सोच रहे हो, इसमें नहीं होता, वो इकाई अंक में होता है। क्लियर? हाँ, चीजें क्लियर है भाई साहब। और अच्छा लगे भाई खींच के लाइक शेयर कर, करते रहा करो, ये काम आपका है। कल टॉप 10 अलजेब्रा के क्वेश्चन कराऊंगा 4:30 बजे, मजा नहीं आए तो फिर कहना आप, पूरे में से पूरे क्वेश्चन लाने का वादा है, नंबर लाने का। अगला क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं, 7 की पावर बयासी बटे ग्यारह, रिमाइंडर आप बता सकते हैं तो बताइए। अब बुद्धि चलाना पड़ेगा, लेकिन हाँ बुद्धि आपको चलानी पड़ेगी, बुद्धि किसी और की नहीं चलनी चाहिए। और खींच के लाइक शेयर बनता है। तो गुरुजी यहां क्या करूं मैं, मेरे तो सर दिमाग ही काम नहीं कर रहा, ऐसा लग रहा है कि पता नहीं सारी दुनिया छूट गई क्या। मैंने कहा भाई वही काम कर, नीचे प्राइम नंबर है 7 और 11 का एचसीएफ 1 है, पावर आप क्या बना सकते हो 10, तो 10 के लिए एक 8 ले लो बस, और यहां लगा दो 10, तो सर ये तो 80 हो गया, दो बगल में पटक दो, क्या दिक्कत है। तो भाई 82 बनाना है ना तो बगल में पटक सकते हो ना आप। अरे हाँ, तो इसका तो हो गया 1, और उनचास बचा, और मैंने कहा ना कि ये तो रावण है, ये तो दोबारा आ जाएगा, तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, प्लस का पांच। कैसी रही, मजा आ रहा है क्या? अरे वाह गजब, बहुत बढ़िया भाई। शेयर और लाइक करते रहिए, इसमें कमी नहीं होनी चाहिए जैसी दिख रही है, ऐसे मजा नहीं आता भाई, तुम्हारे लिए इतनी सारी चीजें हो रही हैं। ठीक है, आइए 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 आइए, चलिएगा। तो ये क्लियर हो गया भाई, क्लियर हो गया। आ जाइए आगे चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ, फिर wilson पढ़ेंगे। अब ये क्वेश्चन पेपर में आ गया, मान लो आपके, कैसे बुद्धि काम करेगी? अब आप कहोगे अरे सर ये क्वेश्चन ही गलत है, यहां तो घात एक कम है ही नहीं, तो घर में पड़ा वो सोना तब काहे का रोना। चौदह की पावर उन्नीस हो चाहे बटे उन्नीस है, ये प्राइम नंबर है, इसमें ये है, तो क्या आप इसको कर सकते हो चौदह की पावर अठारह और चौदह बटे उन्नीस, कंसेप्ट बन गया। ये तो एक हो गया, चौदह रावण है, खत्म नहीं होता, तो रिमाइंडर ऑलवेज विल बी फोर्टीन। कैसी रही भाई साहब, मजा आ रहा है नहीं आ रहा, अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा, फोड़ पा रहे हो नहीं फोड़ पा रहे हो, यस या नो में जवाब दीजिए, कम ऑन गाइस। चलिए अगला करिए आप मेरे लिए अभी करिए, क्योंकि मैं कल पे कोई काम नहीं छोड़ूंगा। चलिए आंसर दीजिए। तो गुरुजी ये क्या चीज है? मैंने कहा भाई घबरा जाओ, नहीं घबराऊंगा। सेवेंटी फाइव, थर्टी फाइव की पावर सेवेंटी फाइव। अब है ना ये सेंस अब आपको खुद आने लगेगा। कैसे सर? सैंतीस का चौहत्तर होता है, सॉरी सैंतीस का छत्तीस होता है, तो मैं ये कह सकता हूं क्या, पैंतीस की स्क्वायर छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर पैंतीस इंटू पैंतीस इंटू पैंतीस बटे सैंतीस। कोई दिक्कत है तो बोलो, आप बोल दो, बोल दो। तो सर ये कहने का मतलब आप ये कहना चाहते हो कि ये एक हो गया? हाँ भाई ये एक हो गया, ले बहत्तर और तीन पिचहत्तर, पिचहत्तर ये। अब यहां देखो माइनस का टू, माइनस का टू, माइनस का टू, यानी कि माइनस का एट बटे सैंतीस, नेगेटिव रिमाइंडर माइनस का एट तो पॉजिटिव रिमाइंडर उनतीस। मजा आ रहा है नहीं आ रहा है ये बता दो। एक नंबर क्वालिटी दूंगा, आपकी लाइफ बदल जाएगी, आप मजा आ जाएगा आपको। ठीक है भाई साहब, क्लियर है कॉन्सेप्ट? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। अच्छा ये क्वेश्चन कौन करेगा, ये क्वेश्चन कौन करेगा? बोले सर आप उन करेगा। कौन करेगा? ये आपका होमवर्क है। मैं इस क्वेश्चन को होमवर्क में दे रहा हूं, मुझे कमेंट में आंसर भर भर के चाहिए। अगर किसी ने लापरवाही करी तो देखो भाई तुम खुद की जिंदगी खुद लिख रहे हो, एक टीचर मेहनत करवा सकता है, करना आपका काम है, और ये चैनल आप लोगों का है, आप इसे जितना बढ़ाओगे उतना ज्यादा बेहतरीन कंटेंट आपको मिलेगा। ये आपका होमवर्क का प्रश्न है। चलिए अब बात करता हूं wilson भाई साहब की। अब मैं बात करता हूं wilson भाई साहब की। wilson भाई साहब ने क्या कहा और उनका क्या कंसेप्ट था। एक wilson theorem होती है, वो फैक्टोरियल पर बेस्ड होती है। तो सर हम पहचानेंगे कैसे? वो पावर पर बेस्ड होती है, ये फैक्टोरियल पर बेस्ड होती है।
जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फॉर्मेट को समझना जरा, फॉर्मेट क्या कहता है? wilson भाई साहब का फॉर्मेट ये कहता है कि यदि भाई साहब अगर आप p minus one factorial को p से डिवाइड करते हैं, नोट कर लो, यदि आप p minus one factorial को p से डिवाइड करते हैं तो आपका जो रिमाइंडर होगा वो माइनस का वन हो जाएगा। Noted down, please note करिए, प्लीज नोट कर लीजिए यार, सारी चीज लिखाऊंगा पहली बार में समझ में किसी को भी नहीं आता, आप भी नवाब नहीं हो, आपको भी समझने में समय लग सकता है। तो यहां आपका p क्या है, प्राइम नंबर है, p आपका क्या है, अभाज्य संख्या है। बोले गुरुजी ठीक है, मान गया बात आपकी मैं, तो एग्जाम्पल दे दो अब एक आध। मैंने एक एग्जाम्पल दे दिया आपको, मैंने कहा भाई ये देख, मैंने आपका कर दिया ग्यारह का डिवाइड कर दिया दस फैक्टोरियल में, तो आप मुझे रिमाइंडर बताइए। मैंने अगला एग्जाम्पल दे दिया, छह फैक्टोरियल का डिवाइड कर दिया सात, मतलब पी जो है ना वो प्राइम नंबर होना चाहिए, ये ध्यान रखना बस। मैंने अगला एग्जाम्पल दे दिया कि थर्टी सिक्स फैक्टोरियल दे दिया थर्टी सेवन, ठीक है। अब मुझे आप जवाब दे दो थोड़ा थोड़ा, क्या होगा? रिमाइंडर पूछ रहा हूं सब में, है ना, रिमाइंडर का कॉन्सेप्ट है। चलिए, हाँ, कल भाई अलजेब्रा का रिवीजन होने वाला है। कल मैं अलजेब्रा के केवल दस क्वेश्चन कराऊंगा और दस क्वेश्चन में आपका ये दिल खुश नहीं हो जाए तो फिर मेरे से कह देना आप। अब माइनस वन आंसर देने वालों इतने नकल मत बनो यार। मैं कहता हूं कि माइनस वन होता है बिल्कुल सही है, लेकिन आंसर जो होता है वो हमेशा पॉजिटिव रिमाइंडर दिया जाता है, यानी कि आंसर होगा दस। माइनस वन होता है ठीक है, लेकिन आंसर हमेशा पॉजिटिव रिमाइंडर दिया जाता है, यानी कि प्लस का छह। माइनस वन होता है याद रखो, लेकिन आंसर हमेशा पॉजिटिव रिमाइंडर दिया जाता है छत्तीस। इस तरह से आपके आंसर्स चलेंगे, ठीक है। क्लियर हो रहा है भाई? हाँ या ना में जवाब दीजिए, खींचकर लाइक करिए, वो आपसे होगा, ये मुझे पूरा भरोसा है। अंडरस्टैंड my dear? चलिए सर क्वेश्चन निपटाइए आप। तो आपके सामने wilson भाई साहब का क्वेश्चन ये आ गया, ये होमवर्क है, ध्यान रखना, मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए बाद में। अब ये क्वेश्चन है, मुझे इसका जवाब दे सकते हो क्या आप? तो सर अभी तो बताया तीस फैक्टोरियल है बटे इकतीस कर दिया, तो रिमाइंडर क्या होगा सर? पी माइनस वन तो माइनस वन होता है, लेकिन आंसर आएगा थर्टी। कुछ भी नहीं है, फाइव सेकेंड। अगला करिए, पंद्रह फैक्टोरियल को सत्रह से डिवाइड करूंगा तब क्या आंसर आएगा? अगर आपने ये निकाल दिया ना तब मामले को समझ पा रहे हैं आप। दो आप अब तो भाई यही तो है ना, अब अचानक से कोई हलवा थोड़ी है जो परोस के आ जाएगा आपके दिमाग में। गुरु जी कैसे करूं? हाँ, फैक्टोरियल वाला कंसेप्ट है, इससे पहचान हो जाएगी।
अब क्या करें बताओ, जो मैंने समझाया उसी का जवाब आप दीजिए। सर पंद्रह फैक्टोरियल है तो मैं आपसे ये कह सकता हूं क्या कि पंद्रह फैक्टोरियल तक ठीक है। आप एक काम कर सकते हो मेरे लिए कि पंद्रह फैक्टोरियल इसमें सोलह का गुणा कर दूं और सोलह का भाग कर दूं। अगर मैं इसमें सोलह का गुणा कर दूं तो एक से लेकर पंद्रह तक तो है, अब क्या ये सोलह फैक्टोरियल बन जाएगा क्या? बोलो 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 जल्दी बोलो। बटे सत्रह इंटू सोलह, और इसका क्या होता है, इसका रिमाइंडर क्या होता है, माइनस का वन, यानी कि ये कितना हो गया सर, माइनस का वन अपॉन सोलह, तो आंसर कितना आ गया पंद्रह। बोलो भाई मजा आया नहीं आया? बोल दो यार, ऐसा मत करो बस। हैं पंद्रह होगा क्या? नहीं नहीं, पिक्चर खराब हो गई यार, मैंने गड़बड़ ये कर दी, यहां होगा सत्रह। हाँ नहीं यार, पता नहीं यार क्या हो गया ये, कुछ और जुगाड़ लगाते हैं, ऐसे तो पार पड़ेगी नहीं। चलो एक दूसरा जुगाड़ लगाते हैं, ये तो बैठा नहीं भाई। पंद्रह मेरा सही है, पता नहीं पता नहीं पता नहीं। चलिए देखते हैं क्या आंसर आएगा। दोबारा से देखिएगा, मैंने फिर से क्वेश्चन आपको दिया पंद्रह फैक्टोरियल अपॉन सत्रह। अभी तक आपको मैं सिखा रहा था कि सर ये तो ये बताया था कि अगर ये प्राइम नंबर हो और ये p माइनस वन फैक्टोरियल हो तो आपका जो रिमाइंडर होता है वो माइनस का वन होता है। ये बात तो क्लियर है आपको? हाँ ये बात क्लियर है। विल्सन भाई साहब बहुत तकलीफ देते हैं, ऐसे थोड़ी हो जाएगा। हाँ इनका नाम भी सूरमा भोपाली है, बात ठीक है। पंद्रह फैक्टोरियल को सत्रह से आप डिवाइड कर रहे हो सर, बिल्कुल यही काम कर रहा हूं। हाँ हम्म, और, और कुछ नहीं। अगर आप इसको सोलह से गुणा करते हो और इसको सोलह से डिवाइड करते हो तो पंद्रह फैक्टोरियल अपॉन सोलह कितना हो जाएगा, माइनस का वन, और आंसर कितना आएगा, माइनस का सोलह बटे सत्रह, तो यानी कि आपका जो रिमाइंडर होगा वो हो जाएगा प्लस का वन। कैसी रही? तो जो गलती आंखों में धूल झोंक कर की जा सकती है उसे क्यों ना स्पष्ट कर दिया जाए। आंसर क्या होगा, प्लस वन होगा। दोबारा से देख लो आप, कंसेप्ट में कोई दिक्कत तो नहीं है, आपको वही सिखाया जा रहा है जो आपको आता है। मैंने सोलह का गुणा जानबूझकर किया ऊपर नीचे, कारण क्या था, पंद्रह फैक्टोरियल अपॉन सोलह बनाना है। लेकिन आप ये मुझसे अभी बोलेंगे कि सर यहां तो विल्सन थ्योरम तो प्राइम नहीं है। भाई आप ये बोलेंगे कि विल्सन तो प्राइम नहीं है, तो यहाँ पर पिक्चर आपकी खराब हो गई, फिर फंस गए भाई साहब। अच्छा भाई साहब, फिर, फिर वही जुगाड़ दोबारा से करते हैं। मजा आ रहा है भाई क्वेश्चन में, बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं दोबारा से देखता हूं सर, पंद्रह फैक्टोरियल, अच्छा इसमें सोलह का गुणा कर दूं, सत्रह से तो आप भाग कर ही रहे हो, और सोलह का भाग कर दूं, अंडरस्टैंड? यस। ये पूरा क्या हो जाएगा, ये पंद्रह फैक्टोरियल इंटू सोलह, आई थिंक ये सोलह फैक्टोरियल हो जाना चाहिए वैसे तो देखा जाए तो, बटे सत्रह इंटू एक बटे सोलह, और इधर रिमाइंडर कितना आ रहा है, माइनस का वन, हम्म, माइनस का वन, जैसा कि ये रहा। तो यार आंसर इसका प्लस का पंद्रह आएगा क्या, एक बार चेक करना, हमारे हिसाब से तो प्लस का पंद्रह झेल रहा है। हाँ एक बार चेक कर लो भाई, पंद्रह ही होगा ना इसका आंसर। पंद्रह फैक्टोरियल बटे सत्रह कर लो, रिमाइंडर निकाल के देख लो एक बार। भाई मेरे हिसाब से तो यहाँ पर यही आ रहा है, मैंने तो पूरी कोशिश कर ली, एक बार आप भी एक बार चेक कर लो इसी चीज को। हम्म, नहीं यार गड़बड़ है, आंसर इसका पंद्रह तो नहीं आएगा। सोलह फैक्टोरियल बटे सत्रह माइनस का एक तो ठीक है। हम्म, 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 हम्म। ऐसे कर सकते हैं इसको। अभी आप जानते हैं कि सर सत्रह नीचे है और ऊपर सोलह फैक्टोरियल होता है तो रिमाइंडर माइनस का वन होता है। आपसे ये क्वेश्चन कह रहा है कि भाई ये कर दोगे क्या आप, क्या इसको लिख दो पंद्रह फैक्टोरियल इंटू सोलह बटे सत्रह। बुद्धि खराब है भाई, हाँ एक ही आएगा, जीरो नहीं होगा, एक ही होगा। आई बात समझ में अब कि अगर ये सोलह फैक्टोरियल होता तो इसको ऐसे लिख देते सोलह इंटू पंद्रह फैक्टोरियल, ठीक है। तो जो रिमाइंडर है वो सोलह फैक्टोरियल वाला माइनस एक रहता। हम्म, भाई गड़बड़ लग रही है ना, ठीक है वैसे तो दे सकते हैं, प्लस एक ही होगा, चलो कोई बात नहीं, इसको देखते हैं, इसलिए अगला करते हैं। इससे पहले इसका देखते हैं क्या आता है।
क्या पता वो कॉन्सेप्ट भी आ जाए, इसको भी कर लो एक बार, इसको करो फिर वो करेंगे। पंद्रह नहीं होगा यार, एक बार करो अपने आप आ जाएगा। देखो कॉन्सेप्ट की बात है, एक बार मैं कॉन्सेप्ट पकड़ में आ गया ना तो ठीक है। हम्म, चलिए तो सर यहां पर भी वही कॉन्सेप्ट लग सकता है। तो देखो आप एक बार, जैसे कि five factorial plus six factorial बटे सात, तो यहां पर भी वही कंसेप्ट है कि सर यहां जो रिमाइंडर आ रहा है वो माइनस का वन आएगा, माइनस का वन इसका मतलब प्लस का छह, और यहां भी जब मैंने बताया कि अगर दो का गैप हो तो प्लस का वन आप ले सकते हैं, ठीक है। तो जब आप डिवाइड करेंगे तो सात प्लस बटे सात, तो यहां रिमाइंडर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा कंप्लीटली। हाँ वन आना है, वन आना कंफर्म है, ठीक है। चलो एक बार और निपटाते हैं इसको, अगले को भी निपटाइए आप, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी कर सकते हैं। दो का गैप हो तो आप दे सकते हैं एक, है ना, कैसे देंगे अभी उसको प्रूफ करते हैं। इतने इस क्वेश्चन को भी निपटाओ आप, ये भी अच्छा है, ये फैक्टोरियल है दोनों और मल्टीप्लाई में है दोनों, ये अच्छा क्वेश्चन है, मजा आएगा इसमें। चीज यार बहुत कुछ सीखने को मिलती है जब कुछ ना कुछ नया पढ़ाते हैं तो आपको हमेशा। चलिए सर क्या जुगाड़ है, मैंने कहा भाई देखो ये डरने वाली बात नहीं है। इस पांच फैक्टोरियल को आप क्या लिख सकते हो, एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच लिख सकते हो, नहीं लिख सकते हो ये बता दो। और मल्टीप्लाई में पच्चीस फैक्टोरियल है या नहीं है ये बता दो फटाफट। यस, अभी जस्ट मैंने आपसे बोला कि बटे इकतीस आपको मैं करवा रहा हूं, यहां तक आप में से किसी को कोई तकलीफ है क्या? हाँ, आराम से। हाँ, यहां तक किसी को भी कोई तकलीफ है क्या इस क्वेश्चन में? भाई पांच फैक्टोरियल को लिख दिया। अब आप जब इकतीस से डिवाइड कर रहे हो तो आपका एक अगर पॉजिटिव रिमाइंडर है तो क्या मैं कह सकता हूं माइनस का तीस आपका नेगेटिव रिमाइंडर होगा, माइनस का उनतीस होगा, माइनस का अट्ठाईस होगा, माइनस का सत्ताईस होगा और माइनस का छब्बीस होगा। बोलिए प्लीज यार, और सभी के बीच में गुणा है, बोलो तो 25 फैक्टोरियल में 26, 27, 28, 29, 30 का जब मैं गुणा कर रहा हूं तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि सर ये माइनस तीस फैक्टोरियल हो गया? आप जवाब दीजिए प्लीज दोस्तों। इस तरह का क्वेश्चन आपको पेपर में जरूर देखने को मिलेगा, ये याद रखना। माइनस का आ गया अपने आप ही, माइनस माइनस अब एक पांच बार है ना, ठीक है। तो अब ये क्या होता है, बाहर माइनस खटखट आ रहा है, बाहर पड़ा रहने दो। अभी मैंने बताया कि सर माइनस का वन होता है, तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, प्लस का वन। क्वेश्चन कैसा लगा जल्दी से बताओ, कैसा क्वेश्चन लगा फटाफट बताओ भाई। मैंने इस पांच फैक्टोरियल को लिखा, अभी मैंने बताया था ना कि हर संख्या के दो रिमाइंडर होते हैं, एक दो तीन चार पांच तो वैसे भी रिमाइंडर होते, लेकिन नेगेटिव रिमाइंडर आप निकालेंगे तो माइनस तीस, माइनस उनतीस, माइनस अट्ठाईस, माइनस सत्ताईस, माइनस छब्बीस, तो पच्चीस के साथ छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस आ गया तो तीस फैक्टोरियल बन गया। माइनस में क्यों हुआ, क्योंकि पांच बार है तो एक तो दो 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 पेयर बन जाएगा। एक नंबर क्वेश्चन है। अब आते हैं पिछले वाले कंक्लूजन पर। तो यहां तक हमारी चीज क्लियर हो गई क्या? कैसी लगी वीडियो दिल से लाइक कर दीजिए, बहुत तगड़े कंसेप्ट हैं। अब विल्सन भाई साहब को समझ लेते हैं इस कंसेप्ट में कि यार ये क्या कहते हैं। तो भाई मैं इसी से समझने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि मेरे को ये ज्यादा बेटर समझ में आ रहा है कि अगर भाई कोई प्राइम नंबर है जिसको आपने एक घटा दिया, हाँ, और उसको आपने पी लिख दिया, पी से डिवाइड कर दिया, तो आपका रिमाइंडर क्या हो गया, माइनस का एक हो गया। ठीक है सर, ओके। तो क्या मैं इस कॉन्सेप्ट को ऐसे भी लिख सकता हूं क्या दोस्तों? आप मुझे खुद बताना कि p minus one factorial plus एक बटे p कंप्लीटली डिविजिबल होगा। बोलिए, रिमाइंडर आपका जीरो देगा। यस, ये बात भी आप नोट कर लें कि अगर प्लस वन वाला केस भी आ गया ना, जैसे कि अगर आपको लिख दिया मैंने कल को कोई क्वेश्चन मैंने ऐसे दे दिया और वो नॉर्मल बात है, जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया छह फैक्टोरियल प्लस का वन बटे सात, तो आपका आंसर क्या होगा? कोई दिक्कत नहीं, अभी करते हैं, टेंशन मत लो भाई, समझना समझाना मेरा काम है ना। हम्म, चलो तो सर ये तो जीरो ही हो जाएगा। अब बात आते हैं इस वाले कंसेप्ट पर। आपको पता है कि जब सत्रह से आप डिवाइड कर रहे हो तो आपको पता है सोलह फैक्टोरियल जब आएगा तो आपका रिमाइंडर माइनस का एक होता है, ठीक है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि सोलह फैक्टोरियल में ही, सोलह फैक्टोरियल में ही आपका पंद्रह फैक्टोरियल भी इन्वॉल्व है? तुरंत बोल सकते हैं आप? बोले बिल्कुल बोल सकते हैं भाई, सोलह फैक्टोरियल में इन्वॉल्व तो है, बिल्कुल इन्वॉल्व है। अगर माइनस एक आप ले रहे हैं तो आप ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो माइनस सर प्लस सोलह होगा ना सर, पॉजिटिव लेंगे तो। हाँ ये तो अलग चीज है ना, ये तो भाई पॉजिटिव ले लो ना, तो यहां आप ले सकते हो प्लस का सोलह, मैं वही तो कह रहा हूं। तो यहाँ प्लस का सोलह ले लो आप, प्लस का सोलह ले लोगे और नेगेटिव में पहले से ही आ रहा है तो यहां पर कितना हो जाएगा, माइनस का एक लेना चाह रहे हो और प्लस का सोलह, या आप इसको ये लिख दो पंद्रह फैक्टोरियल बटे सत्रह सोलह इंटू सोलह। मैं दिमाग लगा रहा हूं अपना और लगेगा तो सही, ये सोलह फैक्टोरियल है, सोलह फैक्टोरियल बटे सत्रह एक बटे सोलह, प्लस का सोलह और माइनस का पंद्रह दोनों है, तो कितना आ गया माइनस का एक। हाँ क्या गड़बड़ हो रही है, डायरेक्ट तो भाई चीज समझ में नहीं आएगी, है ना, डायरेक्ट तो बताना ठीक नहीं है। इसको मैं पावर में ले लूं क्या कि सोलह फैक्टोरियल है बटे सत्रह कर लूं, ये आ जाएगा मेरा माइनस का एक। इस सोलह फैक्टोरियल को लिख लूं सोलह इंटू पंद्रह फैक्टोरियल बटे सत्रह, चीज तो वही है, तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा माइनस का एक बटे सत्रह। सही है क्या? आ गया आ गया आ गया। देखो भाई ये माइनस का एक बटे सत्रह तो ये की हो गया, और एक माइनस एक पहले वाला है, यानी कि आपका जो रिमाइंडर होगा वो प्लस का एक होगा। हाँ दो माइनस एक है, सही है। विल्सन बाबा ने फंसा दिया भाई, लेकिन कोई बात नहीं, हम निकल कर आ गए। फिर भी अगर आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है, हालांकि कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुत नॉर्मल केस है, आपको जो मैंने बताया है बहुत नॉर्मल केस है, परेशान नहीं होना है। जो चीज आपको रिमाइंडर निकालना है वो देखो, नॉर्मल केस में आपका माइनस वन आता है, अब माइनस वन फिर से आ रहा है क्योंकि सोलह भी एक्स्ट्रा लगा दिया अपन ने, तो इस वजह से वो प्लस का वन बन गया। सर ये आप कैसे याद करें, अब दिमाग नहीं चल रहा है इसमें, तो कुछ नहीं करो, मैं सिंपल सी चीज बताता हूं। अगर कोई प्राइम नंबर है और अगर कोई p माइनस टू का फैक्टोरियल है तो रिमाइंडर आपका क्या होगा, एक होगा।
आप इस तरह से आप दिमाग में लगा सकते हो अगर आपको ज्यादा बुद्धि नहीं लगानी है। हाँ, सोलह प्राइम नंबर नहीं तो नहीं है ना, तो वही तो कह रहा हूं, नहीं है प्राइम नंबर, लेकिन निकालना तो ये सत्रह तो है ना, ऊपर वाले से कोई लेना देना नहीं है, नीचे वाला प्राइम नंबर होना चाहिए, है ना। wilson में मैंने बताया ना आपको, नीचे वाला प्राइम नंबर होना चाहिए, उस ऊपर वाला तो वैसे भी नहीं रहेगा भाई। हाँ ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लेना, मैंने एक होमवर्क में दिया ना आपको ये वाला, ये आप होमवर्क में मेरे को कमेंट सेक्शन में जवाब दे देना, और wilson बाबा को हमने समझ लिया, डायरेक्ट आप अपने दिमाग में रख लेना, ठीक है। चलिए, कैसा रहा आपका, जल्दी से बताओ सेशन कैसा लगा। साहिल टेन कोड लगाकर Unacademy पर Subscription लो, मेरे साथ कंप्लीट कोर्स पढ़ो, हर चीज को डिटेल में पढ़ाया जाता है, ये गारंटी है, और अच्छे से पढ़ाया जाता है। मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में जुड़ो, जहाँ मैं कंप्लीट प्रिपरेशन करा रहा हूँ सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की, सभी की एसएससी कैटेगरी में, और किसी अन्य कैटेगरी में भी जुड़ते हो तो भी साहिल टेन लगाकर डिस्काउंट मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पर आप साहिल टेन लगाकर मेरे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं। क्लियर है माय डियर? तो बढ़िया तरीके से पढ़ाई करते रहो, टेंशन नहीं लेना। आइकॉनिक Subscription लेकर मेरे साथ जुड़िए, सारे फीचर्स आपको मिलेंगे, सॉलिड तैयारी करो, टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, पीडीएफ मिल जाएगी आपको, पहली बात। दूसरी बात, आपको नीचे ही मेरा इंस्टाग्राम आईडी, मेरा सोशल मीडिया नेटवर्क और मेरी मेल आईडी मिल जाएगी, जिनका भी अपकमिंग पेपर है मुझे मेल जरूर करें, ठीक है। चलिए, तो thank you so much, channel को सब्सक्राइब कर लें। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा सेशन, अच्छे से पढ़ाई करिए और इसी तरह से कल अलजेब्रा खत्म कर देंगे पूरा, तो कल अलजेब्रा में मिलते हैं आपसे अपन, ठीक है। तो take care, all the best. नहीं, उस क्वेश्चन का आंसर सोलह नहीं है, उस क्वेश्चन का आंसर वही है जो मैंने बताया आपको, है ना।